हेलो गाइस, मेरे YouTube channel Pooja with education में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ रीजनिंग का सेशन एनालॉजी सदस्यता का पार्ट टू। ओके, तो देखिए एनालॉजी सदस्यता का पार्ट टू। ओके, तो इसमें देखिए अल्फ़ाबेट दिए हैं A B C D E F G और यहाँ पे दिए हैं H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y और जेड। ओके, तो इस अल्फ़ाबेट में कोडवर्ड कैसे याद रखेंगे, तो देखिए जो कि आपको ज़िंदगी भर याद रहेगा। ओके, तो A B C D E ये तो सभी को पता होगा कि ए में क्या होता है वन, बी टू, सी में थ्री और डी में फोर, ई में फाइव। ओके, तो इतना तो सभी को पता रहता है। जेड का भी सभी को पता रहता है कि छब्बीस, वाई का पच्चीस, ई में पाँच, जे में दस, ओ पंद्रह, टी बीस, वाई पच्चीस। ओके, तो देखिए A B C D E F, E तक तो सभी को पता रहता है कि ए नंबर में एक, बी नंबर में क्या आता है दो, सी तीन, डी में चार और ई पाँच। ओके, तो इसमें देखिए एफ Fix six, fix six. तो यहाँ पे एफ की प्लेस वैल्यू क्या बनी? सिक्स। ओके, जी का जी में इस प्रकार से बन जाएगा सेवन। ओके, तो जी की प्लेस वैल्यू क्या बनेगी? सेवन। एच, एच को ऊपर से भी पैक कर लेंगे, नीचे से भी, तो क्या बन जाएगा? एट। तो एच की प्लेस वैल्यू क्या बनेगी? एट। आई, आई नो, आई नो, तो आई का प्लेस वैल्यू क्या बनेगी? नो। के जे से क्या बनेगा? जियो। तो जे को हटा देंगे तो क्या बनेगा? नौ। के जे की प्लेस वैल्यू क्या बनेगी? दस। के के क्रिकेट मैच में कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह। के तो ए की प्लेस वैल्यू क्या हो जाएगी? ग्यारह। के एल लव सब से बच जाते हैं बारह। के तो एल की प्लेस वैल्यू क्या हो जाएगी? बारह। के तो एम का देखिए, मैं तेरा हीरो, मैं तेरा हीरो, तो मैं से एम और तेरा तो तेरा। के तो एम की प्लेस वैल्यू क्या बनेगी? तेरह। के एन नेहा के पास चौदह आम है। नेहा के पास चौदह आम है, तो एन की प्लेस वैल्यू क्या बन जाएगी? चौदह। ओके, ओ से क्या बन जाएगा? पंद्रह। के पी का बन जाएगा पिंकी सोलह वर्ष की है, वो सभी की बहन है। तो पी की प्लेस वैल्यू क्या बन जाएगी? सोलह। के पिंकी सोलह वर्ष की है, वो सभी की बहन है। क्यू क्यून मीन्स रानी। तो रानी को सत्रह से खतरा। के तो पी की वैल्यू क्या हो जाएगी? सत्रह। के के क्यू की प्लेस वैल्यू क्या हो जाएगी? सत्रह। आर राजू मेरा भाई है, वो अठारह साल का है। तो आर की प्लेस वैल्यू क्या बन जाएगी? अठारह। के एस का किस प्रकार से बन जाएगा? एस को इधर से पैक कर देंगे और वन लगा देंगे। ओके, तो कितना हो जाएगा? उन्नीस। तो एस की प्लेस वैल्यू क्या बन जाएगी? उन्नीस। टी ट्वेंटी के यू तुम ट्विंस वन हो। ट्विंस वन क्या आ रहा है? इक्कीस। तो यू का प्लेस वैल्यू क्या हो जाएगी? इक्कीस। के वी वॉइस, तो वॉइस से पता चल रहा है कि वॉइस वाइस। ओके, तो वी का क्या हो जाएगा? Place value wise. W W बबलू कितने साल के हैं? दो या तीन। तो डब्लू की प्लेस वैल्यू क्या हो जाएगी? तेईस। ओके, एक्स, एक्स का मेरा एक्स ब्रदर है, वो चौबीस साल का है। ओके, तो एक्स प्लेस वैल्यू क्या बन जाएगी? चौबीस। ओके, ये तो सभी को पता होगा। वाई पच्चीस होगा और जेड छब्बीस। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को। तो यहाँ पे एजुरेटी, तो क्या नंबर आएगा? ई में पाँच, जे दस, ओ पंद्रह, टी ट्वेंटी, बीस और बाय पच्चीस। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को, तो नोट कर लीजिए। तो आगे बढ़ें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए, अंग्रेजी अल्फ़ाबेट का विपरीत अक्षर निकालने के लिए सत्ताईस से घटाना पड़ता है तो विपरीत अक्षर निकल जाएगा।
के तो इसमें देखिए विपरीत अक्षर निकालेंगे तो एच का निकालेंगे विपरीत अक्षर के एच आता है एट के तो सत्ताईस में से आठ को क्या करेंगे? माइनस करेंगे के तो सत्ताईस में से आठ माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? उन्नीस के उन्नीस नंबर में क्या आता है? एस ओके तो एस का निकालेंगे, एस का विपरीत अक्षर के एस आता है उन्नीस नंबर पर तो सत्ताईस में से क्या माइनस करेंगे? उन्नीस के तो सत्ताईस में से उन्नीस माइनस करेंगे कितना? आठ। तो आठ में क्या आता है? एच के इतना क्लियर हुआ सभी को? तो अंग्रेजी अल्फ़ाबेट का विपरीत अक्षर निकालने के लिए सत्ताईस से घटाना पड़ता है तो विपरीत अक्षर निकल जाएगा। ओके तो एच का विपरीत अक्षर निकालेंगे तो सत्ताईस में से आठ माइनस करेंगे तो कितना? उन्नीस। ओके तो उन्नीस में क्या आता है? एस। ओके तो एस का विपरीत अक्षर निकालेंगे तो सत्ताईस में से उन्नीस माइनस करेंगे तो कितना? आठ। तो आठ नंबर में क्या आता है? एच। ओके इस प्रकार से आप विपरीत अक्षर निकाल सकते हो। ओके तो आगे बढ़ें। तो देखिए, स्वर अक्षर क्या होते हैं? ए ई आई ओ यू के तो स्वर अक्षर क्या होते हैं? ए ई आई ओ यू. ओके आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
तो देखिए क्या दिया है, एस एन ओ पी बराबर ओ एन एस पी, तो सी एल ए वाई बराबर क्वेश्चन मार्क। ओके, तो देखिए इसमें ऑप्शन दिए हैं, ऑप्शन लिख देती हूँ मैं यहाँ पे A A L C Y, B number में दिया है C sorry L C Y A, C number में दिया है एल वाई सी ए और डी नंबर में दिया है ए सी एल वाई। ओके, तो इसका संबंध इससे है, तो इसका संबंध किससे होगा? ओके, तो इस ऑप्शन में बताना है। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे इसमें कि इसको देखेंगे कि ये कैसे आया। Okay, S N O P one two three four. Okay, इसका देखेंगे ओ एन एस पी। ओके, तो यहाँ पे देखिए ओ किसमें दिया है three, N two, S one, P four. Okay, इस प्रकार से हल हो रहा है, तो इसका भी इसी प्रकार से हल करेंगे। तो क्या दिया है सी एल ए वाई। ओके, तो वन टू थ्री फोर, तो इसका निकालेंगे, हल करेंगे। तो देखिए थ्री ए आ जाएगा, two L C one Y के, तो A three L two C one Y four. के, तो इसमें ए एल सी वाई। के, तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा, ए एल सी वाई। के, तो ए नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। के, इतना क्लियर हुआ सभी को, तो नोट कर लीजिए।
तो आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? डी सी वी ए बराबर डब्लू एक्स वाई जेड, तो आई जे के एल बराबर क्वेश्चन मार्क। ओके, तो अब यहाँ पे देखिए इसमें ऑप्शन दे देती हूँ, इसमें बताना है कि इसका आंसर कौन सा होगा। ओके, तो देखिए S R Q V, V number में दिया है P O N M, C number में दिया है आर ओ क्यू पी और डी नंबर में दिया है आर क्यू पी ओ। के तो देखिए इसको हल करते हैं, जिस तरह से इसको हल किए हैं इसी को इसको हल करेंगे। तो देखिए डी सी वी ए, ठीक, तो इसी प्रकार इसको हल करेंगे डब्लू एक्स वाई जेड। के तो ये क्या हो गया? विपरीत। के तो डी का विपरीत डब्लू, सी का विपरीत एक्स, वी का विपरीत वाई, ए का विपरीत जेड। के इसी प्रकार इसका हल करेंगे। तो देखिए क्या दिया है आई जे के एल। के तो आई का विपरीत क्या होगा? आर, जे का विपरीत क्या होगा? क्यू, के का विपरीत होगा पी और एल का विपरीत क्या होगा? ओ। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को?
तो इसमें आंसर क्या बनेगा? R Q P O. Okay, तो डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो इसमें क्या बना? विपरीत। ओके, तो डी का विपरीत डब्लू, सी का विपरीत एक्स, सी बी का विपरीत वाई, ए का विपरीत जेड, आई का विपरीत आर, जे का विपरीत क्यू, के का विपरीत पी, एल का विपरीत ओ। ओके, तो इसका डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इतना क्लियर हुआ सभी को? तो आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? तो देखिए ए एफ के पी बराबर बी जी एल क्यू, तो सी एच एम आर बराबर क्वेश्चन मार्क। ओके, तो देखिए इसमें ऑप्शन दे देती हूँ कि इसमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। ओके, तो ऑप्शन दिया है D J O T, B number में दिया है D N I S, C number में दिया है डी आई एन एस और डी नंबर में दिया है D F K P. Question SSC CGL 2014 में पूछा गया सवाल है। ओके, तो देखिए इसको हल करते हैं। ए एफ के पी, ओके, तो इसको हल करेंगे तो ये कैसे आया है निकालेंगे। ओके, तो देखिए ए आता है एक एफ छः के ग्यारह पी सोलह। ओके, तो यहाँ पे देखिए ए में एक प्लस कर देंगे तो कितना जाएगा? दो। तो दो नंबर में क्या आता है? बी।
छः में एक प्लस करेंगे कितना? सात। सात नंबर में क्या आता है? जी। ग्यारह में एक प्लस करेंगे ना बारह, तो बारह नंबर में क्या आता है? एल। सोलह में एक प्लस करेंगे तो कितना आएगा? सत्रह, तो सत्रह नंबर में क्या आता है? क्यू। ओके, इसी प्रकार इसको हल किए हैं तो इसको हल करेंगे तो देखिए सी एच एम आर। ओके, तो सी आता है तीन नंबर पर, एच आठ, एम आता है तेरह नंबर पर, आर आता है अठारह नंबर पर। ओके, तो तीन में एक प्लस करेंगे तो कितना? चार, तो चार नंबर में क्या आता है? डी। आठ में एक प्लस करेंगे ना नौ, नौ नंबर में आता है आई। तेरह में एक प्लस करेंगे कितना? चौदह, तो चौदह नंबर में क्या आता है? एन। अठारह में एक प्लस करेंगे तो कितना आएगा? उन्नीस, उन्नीस नंबर में क्या आता है? एस। ओके, तो इसका आंसर क्या आएगा? D I N S. Okay, तो यहाँ पे देखिए किसमें दिया है? सी नंबर पे दिया है, D I N S. Okay, तो इसका सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इतना क्लियर हुआ सभी को? तो आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ए जेड बी वाई बराबर सी एक्स डी डब्लू तो ई वी एफ यू बराबर क्वेश्चन मार्क। ओके, तो देखिए इसको, इसमें ऑप्शन दिए हैं तो ऑप्शन लिख देती हूँ मैं।
G H I S. B number में दिया है G S T H. C number में दिया है जी टी एस एच और डी नंबर में दिया है जी एच टी एस। के तो देखिए इसको हल करते हैं, इसका संबंध इससे है तो इसका संबंध किससे होगा? ओके, तो इसको हल करेंगे, किस प्रकार से हल करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा। ओके, तो सबसे पहले इसको हल करते हैं। जेड वी वाई बराबर क्या है? सी एक्स डी डब्लू। के तो इसको हल करते हैं। ए में आ जाता है एक, जेड में आ जाता है छब्बीस, वी दो, वाई में जाता है पच्चीस। ओके, तो इसी प्रकार इसमें ताना है। एक में दो क्या करेंगे? प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा? तीन। तो तीन नंबर में क्या आता है? सी। इसी प्रकार जेड का निकालेंगे तो दो माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? चौबीस। के तो बी में दो प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा? चार। के तो चार नंबर में क्या आता है? डी। इसी प्रकार बाय का निकालेंगे तो दो माइनस करेंगे तो कितना आएगा? तेईस। तो तेईस नंबर में क्या आता है? डब्लू। ओके, इसी प्रकार इसका निकालेंगे तो ई ई वी एफ यू. के तो ई आता है पाँच नंबर पर, वी आता है बाईस नंबर पर और एफ आता है छः नंबर पर और यू आता है इक्कीस नंबर पर। ओके, तो देखिए इसको हल करते हैं।
ई पाँच में कितना प्लस करेंगे? दो, तो कितना आ जाएगा? सात। तो सात नंबर में क्या आता है? जी। ओके, इस प्रकार बाईस में दो माइनस करेंगे तो कितना जाएगा? आठ। बाईस में दो माइनस करेंगे तो कितना? बीस। तो बीस नंबर में क्या आता है? टी। ओके, तो छः में दो प्लस करेंगे तो कितना? आठ। तो आठ नंबर में क्या आता है? एच। इस प्रकार इसका निकालेंगे। यू इक्कीस में दो माइनस करेंगे तो कितना होगा? उन्नीस। तो उन्नीस नंबर में क्या आता है? एस। ओके, तो देखिए इसमें क्या आया? G T H S. Okay, तो इसमें सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, G T H S. Okay, इतना क्लियर हुआ सभी को? तो नोट कर लीजिए। तो आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? पी क्यू आर बराबर यू टी एस तो एल एम एन बराबर क्वेश्चन मार्क। ओके, तो इसमें देखिए ऑप्शन दिए हैं P Q O, V number में है N M L, C number में है क्यू पी ओ और डी नंबर में है ओ पी क्यू। ओके, तो देखिए इसको हल करते हैं।
पी क्यू आर तो पी आता है सोलह नंबर पर, क्यू आता है सत्रह नंबर पर, आर आता है अठारह नंबर पर। ओके, तो इसी प्रकार इसको हल करते हैं। सोलह में पाँच प्लस करेंगे तो कितना जाएगा? इक्कीस। तो इक्कीस नंबर में क्या आता है? यू. के इसी प्रकार इसका सत्रह में तीन प्लस करेंगे तो क्या जाएगा? बीस। तो बीस नंबर में क्या आता है? टी। के अठारह में एक प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा? उन्नीस। तो उन्नीस नंबर में क्या आता है? एस। इसका निकालेंगे L M N, L M N. के तो एल आ जाता है बारह नंबर पर, एम तेरह नंबर पर, एन चौदह नंबर पर। ओके, तो देखिए बारह में कितना प्लस करेंगे? पाँच। ओके, पाँच करेंगे तो कितना आएगा? सत्रह। ओके, तो सत्रह नंबर में क्या आता है? क्यू। ओके, तेरह में तीन प्लस करेंगे तो कितना आएगा? सोलह। तो सोलह नंबर में क्या आता है? पी। चौदह में एक प्लस करेंगे तो कितना आएगा? पंद्रह। तो पंद्रह नंबर में क्या आता है? ओ। ओके, तो इसमें आंसर क्या बनेगा? क्यू पी ओ। तो इसमें सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को? तो नोट कर लीजिए। तो आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।